आईए फ्रेंड्स वीडियो शुरू करते हैं उससे पहले सस्प्राइब करिए चैनल को घंटी पे क्लिक करिए और आल का ओप्शन सिलेक्ट नमस्ते दोस्तों आप सबका बहुत स्वागत है एक नई वीडियो में और आप सभी का दिल से धन्यवात करना चाता हूँ अपने इस चैनल को इतना प्यार देने के लिए और याद रखिए कोई सजेशन या शिकायत हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजेगा मुझे इंतजार रहेगा तो आपका कीमती टाइम बरबाद ना करते हुए बात करते हैं आज के विशे के बारे में इस वीडियो में आपको बताऊंगा सवासारी वटी से जुड़ी सभी उन महतपून बातों का जो इसके इस्तमाल से पहले जान लेना जरूरी है जैसे की इसका प्राइस क्या है इसको कहां से खरीदा जा सकता है यह किन जड़ी बूटियों से बनाई गई है इसके इस्तमाल किन समस्याओं में करना चाहिए और इसके इस्तमाल का क्या सही तरीका है यह सवासारी वटी पतंजली की कमपनी दिव्य फार्मेसी द्वारा निर्मिथ है यह 90 टेबलेट की बोतल 120 रुपे की किसी भी पतंजली स्टोर से खरीदी जा सकती है पतंजली सवासारी और शद्धी को कई रूप में तयार करती है जैसे कि सवासारी वटी, सवासारी सिरप, सवासारी क्वाथ जो की काड़ा बना के पिया जा सकता है और सवासारी रस जो पाउडर के रूप में मिलता है मुझे उमीद है सवासारी वटी में इस्तमाल कुछ जड़ी बूटियों के नाम जानते ही आपको समझ आ जाएगा कि यह हमारे शरीर के लिए कितनी लाबदायक हो सकती है सवासारी वटी को तियार करने में मुलेठी, सौट, छोटी पीपल, लौंग, डालचीनी, अदरक भस्म, मुकता शुक्ती भस्म और प्रवाल पिष्टी जैसी बहुत चर्चिच जड़ी बूटियों और ओशद्धियों का इस्तमाल किया गया है अब बात करते हैं इसके सेवन से होने वाले फायदों के बारे में सवासारी का सेवन स्वास से जुड़ी समस्याओं में बहुत फायदे मंद पाया गया है अगर आपको लंबे समय से खासी है या फिर खासते समय बलगम आता है तो इस ओशद्धी का इस्तमाल आपको फायदा पहुचा सकता है अगर आपको बार बार जुकाम हो जाता है या फेफडों में बलगम जम गया है या फिर नाक बिलकुल ब्लॉक हो गई है या फिर नाक बहनी बंदों नहीं होती है तो भी सवासारी का इस्तमाल फायदेमंद हो सकता है यह औशदी उन लोगों के लिए भी बहुत फायदेमंद है जिनको सांस लेने में समस्या महसूस होती है या फिर अस्तमा की शिकायत रहती है एक तरीके से आप ये समझ लीजे कि रेस्पिरेटरी से जुड़ी सभी समस्याओं में इसका बहुत उपयोगी पाया गया है इसका स फेफडों को मजबूत बनाता है और स्वास से जुड़ी बिमारियों को ठीक करने के साथ साथ उनसे बचाता भी है अब वीडियो में आगे बात करते हैं सवसारी वटी के सेवन के बारे में लेकिन पहले आप से विंती है कि वीडियो को लाइक जरू कर दीजे इस वीडियो में एक बार सेवन करना ही काफी रहेगा सवसारी वटी को गुनगुने पानी या दूद के साथ लिया जा सकता है अगर चाहें तो आयरुवेदिक चिकतसक से सला भी ले सकते हैं दोस्तों 10 साल की उमर से कम के बच्चों को इसका उप्योग बिना डक्टर की सलाके नहीं करना चाहिए सवसारी वटी के उप्योग के साथ धुम्रपान या शराप का प्रियोग नहीं करना चाहिए इस और शद्धी का आम तोर पे कोई दुष्प्रभाब देखा नहीं गया है लेकिन फिर भी अगर इसके इस्तमाल के बाद कुछ अजीब महसूस करते हैं तो तुरंत इ इस वीडियो में इतना ही उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी तो जाने से पहले वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजे धन्यवाद और मिलते हैं अगली वीडियो में